बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome back to my YouTube channel daily life tips for you. आज एक मरतबा फिर एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करते हैं कि किस तरह आप लोग अपने Facebook Page के रीच को इंक्रीज़ करें। आज का जो वीडियो है ये आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए मैं बना रहा हूँ कि किस तरह आप लोग अपने Facebook Page के रीच को इंक्रीज़ करें। जब आपके Facebook Page का रीच इंक्रीज़ हो जाए तो इससे ऑटोमेटिकली आपका Facebook Page ग्रो करेगा, आपके Facebook Page का जो फॉलोअर्स है वो भी ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को पांच ऐसा टिप्स बताऊंगा जिसके ज़रिए आप लोग बहुत आसानी के साथ अपने Facebook Page के रीच को इंक्रीज़ कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप लोग अपने Facebook Page के दस हज़ार फॉलोअर्स और छः लाख वॉच टाइम को भी कंप्लीट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को अपने Facebook Page का रीच दिखाऊंगा, इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों ने पांच ऐसा कौन से काम करना जिससे आपका Facebook Page का रीच ज़्यादा हो जाए। तो मैंने अपने Facebook Page को ओपन कर दिया, साइड पर आप लोग देख रहे हैं। जैसे कि मैंने Facebook Page को ओपन किया तो नीचे मैं आप लोगों को एक पोस्ट दिखाऊंगा, एक तस्वीर में आप लोगों को दिखाऊंगा कि इस तस्वीर पर कितना रीच है। तो देखो इस तस्वीर पर टू मिलियन रीच है। ये सिर्फ और सिर्फ मेरे एक ही तस्वीर पर टू मिलियन रीच है। इसके बाद ऊपर दो तीन और तस्वीर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा जिस पर बहुत ज़्यादा रीच है। तो देखो मैंने एक और तस्वीर पर क्लिक कर दिया, इस तस्वीर पर दो लाख रीच है। इसके बाद मैं एक और तस्वीर पर क्लिक करूँगा तो देखो इस पर चार लाख है। ये आप लोग देख सकते हैं कि चार लाख रीच है सिर्फ और सिर्फ तस्वीर पर। एक और तस्वीर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा जिस पर भी चार लाख है। तो ये देखो इस पर भी चार लाख रीच है। इसी तरह और भी बहुत ज़्यादा पोस्टों पर मेरा रीच ज़्यादा है। ये पांच स्टेप कौन सा है, इस पर आप लोगों ने काम किस तरह करना है, ये सब कुछ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखें ताकि आप लोगों को सही समझ आ जाए। और अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आप लोगों को हमारे आने वाली इस तरह से वीडियो सबसे पहले मिलेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पहले नंबर टिप की कि पहले नंबर टिप कौन सा है जिससे आपके Facebook Page का रीच इंक्रीज हो जाए। ये तो हर किसी को पता है फर्स्ट नंबर टिप्स के बारे में कि आप लोगों ने अपने Facebook Page से रिलेटेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना है। जब आप लोग अपने Facebook Page से रिलेटेड ग्रुप्स को ज्वाइन करें तो फिर आप लोगों ने क्या करना है, इसको आप लोगों ने ज्वाइन करना है फेक अकाउंट से। जब आप लोग इसको तकरीबन दस पंद्रह फेक अकाउंट से शेयर करें और इसमें आप लोग तीन चार शेयरिंग करें तो इससे इसके ज़रिए भी आपके Facebook Page का रीच बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा। ये तो हर किसी को पता है, लेकिन बात इधर ख़त्म नहीं होगा। चार टिप्स और भी बाकी है जिस जिसके बारे में मेरे ख्याल पे आप लोगों को पता नहीं होगा, जिसमें दूसरा नंबर है ट्रेंडिंग टॉपिक। आप लोगों ने अपने Facebook Page से ट्रेंडिंग टॉपिक को शेयर करना है। ट्रेंडिंग टॉपिक आप लोगों ने डाउनलोड करना है फेसबुक से या यूट्यूब से। आपने कोशिश करना है कि आप जो भी ट्रेंडिंग टॉपिक को अपलोड करते हैं तो वही टॉपिक आप लोग डाउनलोड करें यूट्यूब से और उसी ट्रेंडिंग टॉपिक के वीडियो आप लोगों ने जल्दी से शेयर करना है। आपने इधर टाइम की लिहाज नहीं करना कि मैं इस टाइम को अपलोड करता हूँ, आठ बजे अपलोड करता हूँ, नौ बजे अपलोड करता हूँ। जब भी ट्रेंडिंग टॉपिक आ जाए तो आप लोगों ने डायरेक्ट अपलोड करना है। अगर रात बारह बजे क्यों नहीं हो, लेकिन फिर भी आप लोगों ने वीडियो को अपलोड करना है अपने Facebook Page से, क्योंकि ट्रेंडिंग में आप लोगों ने सुस्ती नहीं करना और इसको आप लोगों ने जल्दी से अपलोड करना है।
तीसरा नंबर टिप है Facebook Page के लिए वीडियो को डाउनलोड करना। अगर आप कभी पेस्ट वीडियो पर काम करते हैं तो आप लोगों ने Facebook Page के लिए वीडियो को कहाँ से डाउनलोड करना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग बिल्कुल ध्यान से सुनें। अगर आप लोग फेसबुक से वीडियो को डाउनलोड करें और फिर दोबारा आप लोग इसको Facebook Page से अपलोड करें तो फिर हो सकता है कि आपके Facebook Page में एल आ जाए, और जब आपके Facebook Page में एल आ जाए तो फिर आपका Facebook Page मोनेटाइज नहीं होगा, इसके इससे फिर आप लोग पैसे नहीं कमा सकते। तो आपने कोशिश करना है कि जब भी आप लोग Facebook Page के लिए वीडियोस को डाउनलोड करते हैं तो आप लोगों ने इसको डाउनलोड करना है यूट्यूब से या किसी भी वेबसाइट से आप लोगों ने वीडियो को डाउनलोड करना है, तो फिर आपका वीडियो जो है ना वो वायरल भी हो जाएगा और इस पर एल भी नहीं आएगा। अगर एक मरतबा किसी ने वीडियो फेसबुक पर अपलोड किए फिर आप इसको दोबारा अपलोड करें तो इस पर रीच बहुत कम आते हैं और इसके वायरल होने का चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। तो आप लोगों ने हमेशा के लिए वीडियो को डाउनलोड करना है यूट्यूब से या किसी भी वेबसाइट से आप लोगों ने वीडियो को डाउनलोड करना है। चौथा नंबर टिप्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने इसको बिल्कुल ध्यान से सुना है कि चौथा नंबर टिप्स कौन सा है। ये है कि आप लोगों ने Facebook Page में अच्छे क्वालिटी का वीडियो अपलोड करना है। अभी अच्छे क्वालिटी का वीडियो कौन सा है, अगर आप लोग अच्छे क्वालिटी का वीडियो नहीं जानते तो आप लोगों ने वीडियो को डाउनलोड करना है दस अस्सी पी में। जब आप लोग दस अस्सी पी में वीडियो को डाउनलोड करें और फिर आप लोग इसको एक्सपोर्ट भी करें दस अस्सी पी में, मतलब एच डी वीडियो को आप लोगों ने डाउनलोड करना है और एच डी वीडियो को आप लोगों ने अपलोड करना है। आप लोगों ने कोशिश करना है कि आप अपने Facebook Page में ऐसे वीडियोस को अपलोड ना करें जो सात सौ बीस पी से नीचे है, मतलब चार सौ अस्सी पी में है या पाँच सौ चालीस में है या तीन सौ साठ में है। तो आप लोग ने हमेशा के लिए सात सौ अस्सी पी से ऊपर वाली वीडियो को अपलोड करना है, मतलब दस अस्सी पी के वीडियो को आप लोगों ने अपने Facebook Page से अपलोड करना है। जब आपके Facebook Page का वीडियो अच्छे क्वालिटी का है तो लोग इसको पसंद भी करते हैं, इसको देखते भी है, इसको लाइक भी करते हैं, इसको शेयर भी करते हैं, तो फिर ऑटोमेटिकली आपके Facebook Page पर लाइक आ जाएगा। और इसके साथ साथ आप लोगों ने अपने Facebook Page के वीडियो के लिए अच्छे क्वालिटी का टाइटल ऐड करना है, लेकिन टाइटल के साथ साथ जो मेन चीज़ है वो है थंबनेल का। अगर आपके Facebook Page के वीडियोस पर अच्छे सा थंबनेल होता है तो फिर आपका हर वीडियो वायरल होता है। थंबनेल के बगैर वीडियो वायरल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये बिल्कुल ध्यान से आप सुनिए कि अगर आपके वीडियो पर थंबनेल नहीं है तो सौ परसेंट चांसेस है कि आपका वीडियो वायरल नहीं होगा। लेकिन अगर आप लोग अच्छे क्वालिटी के थंबनेल अपने वीडियो पर ऐड करें तो फिर सौ परसेंट चांसेस है कि आप, आपका जो वीडियो है वो वायरल हो जाएगा और बहुत आसानी के साथ इस पर रीच भी आ जाएगा और इसके साथ साथ आपके Facebook Page पर फॉलोअर्स भी आ जाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों ने अच्छी क्वालिटी का वीडियो, अच्छी क्वालिटी का थंबनेल और अच्छा सा टाइटल आप लोगों ने अपने वीडियो पर ऐड करना है तो फिर आपका वीडियो वायरल हो जाएगा। पांचवा नंबर और जो आखिरी है वो इन चारों से जो है ना इंपॉर्टेंट है, जो है Facebook Page में चेंजेस। आप लोगों ने अपने Facebook Page में चेंजेस नहीं करना। आज आपका Facebook Page का एक नेम है और एक हफ्ता बाद आपने इसको चेंज किया, दूसरा नेम ऐड कर दिया, फिर आप इसको बार बार चेंज करते हैं, अपने Facebook Page के कैटेगरी को चेंज करते हैं, नेम को चेंज करते हैं, डिस्क्रिप्शन को चेंज करते हैं, तो ये आपका सबसे बड़ा गलती है। जब आप लोग इसको चेंज करते हैं तो आपके Facebook Page का अनएक्टिव होता है, आपका जो ऑडियंस है वो आपके Facebook Page को दोबारा अनफॉलो करते हैं और आपके वीडियो का जो रीच होता है वो डाउन होता है। जब आप लोग अपने Facebook Page के कैटेगरी को चेंज करें तो इससे बहुत ज़्यादा आपके Facebook Page का जो रीच है वो डाउन होता है। तो आपने क्या करना है, अपने Facebook Page में चेंजेस नहीं करना।
और एक और चीज़ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जो इसके साथ है, चेंजेस के साथ है, कि आप लोगों ने एक ही कंटेंट को अपने Facebook Page से शेयर करना है। मिसाल के तौर पर आपका Facebook Page गेमिंग का है और आप इसे ड्रामेस को अपलोड करते हैं, कोई और वीडियोस को अपलोड करते हैं, तो ये आप गलती करते हैं। आपका Facebook Page जिस वीडियो के लिए आपने क्रिएट किया है, आपने सिर्फ वही वीडियोस को अपलोड करना है। मिसाल के तौर पर आपका Facebook Page क्रिकेट का है और आप इसे फुटबॉल को शेयर करते हैं, तो ये आप गलती करते हैं। आपका Facebook Page क्रिकेट का है तो आपने सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट के वीडियोस वीडियोस को अपलोड करना है। अगर आप इसमें फुटबॉल के वीडियोस को अपलोड करें तो फिर आपका जो रीच है वो ख़त्म होता है, आपका रीच बहुत ज़्यादा डाउन होता है। तो आपने हमेशा के लिए अपने Facebook Page से एक ही कंटेंट को शेयर करना है, जिसके ज़रिए आप लोग बहुत जल्दी ग्रो भी करते हैं और बहुत ज़्यादा पैसे आप लोग कमा सकते हैं अपने Facebook Page से, जो आपके एक ही कंटेंट का है। ये पाँच स्टेप था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। तो आज से आप लोगों ने इन पाँच स्टेप्स को फॉलो करना है, तो तब आप लोग बहुत आसानी के साथ ग्रो कर सकते हैं। अगर फिर भी आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो इस वीडियो पर कमेंट्स करें, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram का लिंक है, मेरा फेसबुक का लिंक है। आप लोग मेरे साथ Instagram पर कांटेक्ट करें या फेसबुक पर कांटेक्ट करें, मैं आप लोगों को ज़रूर गाइड करूंगा। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आई। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, थैंक्स फॉर वॉचिंग।